हेलो दोस्तो नमस्कार स्वागा थे आप सभी को हमारी यूटूब चैनल में अगर आप कुछ दिनों पहले या कुछ महीनों पहले अपना रिजर्वेशन कोई भी ट्रेन में करवाया होगा वो चाहे AC हो या non AC अगर आप फिर से सेम ट्रेन या सेम कोच में फिर से अपना टिकट बुक करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल बुक कर सकते हैं खुद से अक्सर बहुत लोगों के साथ ऐसा होता रहता है कि वो टिकट तो बना लेते हैं लेकिन उनको टिकट बुकिंग होने के बाद पता चलता है कि उनका टिकट कोई दूसरा कोच में मिल गया है तो दोस्तो आज मैं इसी टोपिक पर वीडियो बनाया हूँ ताकि इस वीडियो के द्वारा मैं आप लोगों को कुछ हल्प कर सकूँ तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते है जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मेरे पास एक टिकट है जो की कनफर्म है डी टू में 56, 57 and 58 ये तीन सीट कनफर्म है जिसका डेट अबजरनी 10 मई को है हावडा टूबो कारो जिसका ट्रेन नंबर 18014 BKAC हावडा एक्सपरेस आज मैं इसी ट्रेन में शेम कोच में लाइब टिकट बूकिंग करके दिखाने वाला हूँ तो चलिए सबसे पहले अपना IRCTC ID लोगिन करते हैं हावडा टूबो कारो टूबो कोच में लाइब बूला है तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहा है कि मैं सेम ट्रेन में सेम कोच में टिकट बुक कर चुका हूं जिसका कोच नमबर डी टू में 31 नमबर 32 नमबर 33 नमबर और 34 नमबर और इसके पहले वाला जो मैं टिकट बुक किया था उसका कोच नमबर भी डी टू में 56 नमबर 57 नमबर 58 तो दोस्तों आप भी इसी तरह से अपना टिकट सेम कोच में बना सकते हूं इजी ली सो दोस्तो आई होब कि आप लोगों को हमारा या वीडियो काफी अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरू करें ताकि हमारा अगला हेलफुल वीडियो आप तक पहुंच सकें